Teamwork, प्रदीप ठाकुर। अध्याय एक, सामूहिक कार्य का महत्व। एक साथ आना शुरुआत है, एक साथ रहना प्रगति है, एक साथ कार्य करना सफलता है। ये शब्द हेनरी फोर्ड द्वारा कहे गए हैं। फोर्ड मोटर कंपनी के संस्थापक हेनरी फोर्ड के शब्दों को ध्यान से पढ़ें। जब वे कहते हैं कि एक साथ आना शुरुआत है तो इसका क्या अर्थ निकलता है? यही कि बिना एक साथ आए कोई कार्य शुरू ही नहीं हो सकता है। एक साथ आए बिना किसी समाज या संगठन की कल्पना नहीं की जा सकती। लेकिन यदि किसी समाज या संगठन को आगे बढ़ाना है तो एक साथ आना ही पर्याप्त नहीं है, इसके लिए एक साथ रहना भी पड़ता है। लेकिन कोई समाज या संगठन तब सफल होता है जब सभी एक साथ मिलकर कार्य करते हैं। जी हाँ, अमेरिकी उद्योगपति हेनरी फोर्ड से पहले किसी ने भी बड़े पैमाने पर कार निर्माण के बारे में सोचा भी नहीं था, लेकिन उसने संयोजन श्रृंखला असेंबली लाइन तकनीक से मॉडल टी कार का बड़े पैमाने पर उत्पादन कर मोटर वाहन उद्योग को हमेशा के लिए बदल कर रख दिया। संयोजन श्रृंखला तकनीक के माध्यम से फोर्ड ने सामूहिक कार्य की अनंत संभावनाओं का जीवंत प्रदर्शन किया। तभी तो वे दावा करते थे, अगर हर कोई एक साथ आगे बढ़ रहा है तो सफलता खुद ही अपना ख्याल रखती है। याद रहे कि फोर्ड को विश्व इतिहास के सबसे अधिक प्रभावशाली उद्यमियों, कारोबारियों की सूची में पहले स्थान पर रखा जाता है। अकेला सफल होना संभव नहीं। फोर्ड ही क्यों, आप किसी भी सफल व्यक्ति का नाम लीजिए, उसकी सफलता की तह में जाइए तो आपको साफ क्या पता चलेगा? यही कि उसकी सफलता सिर्फ उसी के काम का नतीजा नहीं है, बल्कि उसके पीछे व्यक्तियों का एक समूह काम कर रहा है। खैर, अब आप बताइए कि आपका नायक हीरो कौन है? क्या आपने अभी तक यह नहीं सोचा है कि आपका नायक कौन है? चलिए अब मैं आपसे दूसरा सवाल पूछता हूँ, आप किन लोगों की सबसे अधिक प्रशंसा करते हैं? आप किसके जैसा बनने का सपना देखते हैं? वे लोग कौन हैं जो आपको सबसे अधिक उत्साहित, रोमांचित व प्रेरित करते हैं? क्या आप इन महान कारोबारियों के प्रशंसक हैं जिन्होंने भारतीय उद्योग व्यापार जगत के परिदृश्य को ही बदल कर रख दिया था? आप 21वीं सदी के प्रौद्योगिकी महानायकों Bill Gates, Steve Jobs, Larry Page व Sergey Brin, Jeff Bezos, Mark Zuckerberg सहित खेल, संगीत, सिनेमा, विज्ञान, राजनीति आदि क्षेत्रों के दिग्गजों में से भी किसी को अपना नायक चुन सकते हैं जिनका उल्लेख मैंने नहीं किया है। जी हाँ, हम लोगों में हर कोई सफलता हासिल करने वालों का गुणगान करते हैं। हम विशेष रूप से उन पथ प्रदर्शकों, निर्भीक लोगों को पसंद करते हैं जो विपरीत परिस्थितियों में भी संघर्ष करते हैं। हमें अच्छा लगता है जब किसी ग्रामीण क्षेत्र का कोई बालक सेना का बड़ा अधिकारी बन जाता है या फिर ओलंपिक का खिलाड़ी या वैज्ञानिक या राजनेता बन जाता है। जरा सोचिए, यदि इतालवी खोजी क्रिस्टोफर कोलंबस ने अटलांटिक महासागर के पार जाने के लिए चार भीषण समुद्री अभियानों का नेतृत्व करने की हिम्मत न जुटाई होती तो फिर एशिया व यूरोप के बीच नई दुनिया, पृथ्वी के पश्चिमी गोलार्ध यानी अमेरिका सहित कैरेबियाई व बरमूडा द्वीप समूहों का कैसे पता चल पाता। वैसे तो कोलंबस ने स्पेन के कैथोलिक सम्राटों के संरक्षण में यूरोपीय उपनिवेशवाद को फैलाने के लिए वे यात्राएं की थी, लेकिन उन साहसिक अभियानों ने ही समूची दुनिया को एक करने का रास्ता साफ किया था। इसी तरह यदि सोवियत रूस के अंतरिक्ष यात्री यूरी गागरिन ने वोस्तोक अंतरिक्ष यान में बाह्य अंतरिक्ष में पहली बार पृथ्वी की कक्षा पूरी करने की हिम्मत न जुटाई होती तो क्या हम चांद, मंगल या अन्य ग्रहों पर जाने की सोच भी पाते? लेकिन चाहे कोलंबस हो या गागरिन या कोई भी, सभी की सफलताओं के पीछे बहुत से लोगों का सामूहिक योगदान रहा है। हम सभी जर्मनी में जन्मे सैद्धांतिक भौतिक विज्ञानी अल्बर्ट आइंस्टाइन को जानते हैं। उसने सामान्य सापेक्षता सिद्धांत, जिसे गुरुत्वाकर्षण का ज्यामितीय सिद्धांत, जियोमेट्रिक थ्योरी ऑफ ग्रेविटेशन भी कहा जाता है, का प्रतिपादन किया था। इस सिद्धांत को परिमाण यांत्रिकी के साथ साथ आधुनिक भौतिकी के दो स्तंभों में से एक माना जाता है। आइंस्टाइन के कार्यों ने मनोविज्ञान की प्रमुख शाखा विज्ञान का दर्शन, फिलोसफी ऑफ साइंस पर विशेष प्रभाव डाला था, लेकिन उन्हें सबसे अधिक द्रव्यमान ऊर्जा तुल्यता, मास एनर्जी इक्विवेलेंस समीकरण के लिए जाना जाता है। यह दुनिया का सबसे प्रसिद्ध समीकरण कहा जाता है जो द्रव्यमान व ऊर्जा के बीच के संबंध बताता है। जी हाँ, अल्बर्ट आइंस्टाइन ने परमाणु बम की क्षमताओं का खुलासा कर अपने जीवन काल में ही दुनिया को बदल कर रख दिया था और उसका नाम उच्च प्रतिभा का पर्याय बन गया था। वास्तविकता भी यही है कि आइजैक न्यूटन के बाद से अब तक की किसी अन्य वैज्ञानिकों ने आइंस्टाइन से बेहतर काम नहीं किया। यही कारण है कि 1999 में टाइम पत्रिका ने आइंस्टाइन को सदी का व्यक्ति, पर्सन ऑफ द सेंचुरी घोषित कर दिया था। लेकिन सबसे बड़ी भ्रामक धारणा यह है कि अल्बर्ट आइंस्टाइन ने इन क्रांतिकारी सिद्धांतों को बिल्कुल एकाकीपन में खोजा था। शुक्र है आइंस्टाइन ने खुद ही इस भ्रम का खुलासा कर दिया था। अक्सर मैं सोचता हूँ कि मेरे बाहरी व आंतरिक जीवन के निर्माण में मेरे कितने सगी संबंधियों, संगी साथियों, जीवित एवं मृत दोनों की मेहनत का योगदान रहा है और मैंने जो प्राप्त किया है उसे वापस लौटाने में मुझे स्वयं कितनी कोशिश करनी होगी। बीसवीं सदी को अमेरिका की सदी माना जाता है क्योंकि उस दौरान वहाँ ऐसे कई प्रभावशाली राजनेता, नवाचारी उद्यमी व प्रतिभाशाली वैज्ञानिक हुए जिन्होंने अपने कार्यों से समूची दुनिया को प्रभावित किया। 21वीं सदी में भी अमेरिकी लोग काफ़ी आगे चल रहे हैं। निश्चित रूप से उनमें से सभी व्यक्तिगत स्तर पर बहुत ही प्रतिभाशाली लोग थे और अभी भी हैं, लेकिन थोड़ी तह में जाए तो साफ हो जाता है कि यदि उनके पीछे सक्षम कार्यदल टीम काम नहीं कर रहा होता तो वे दुनिया को चमत्कारिक कर देने वाली ऊंचाइयों तक नहीं पहुंचा पाते। वैसे सच्चाई यह भी है कि पूंजीवादी अमेरिका व्यक्तिगत अहम को प्रोत्साहित करता हुआ नजर आता है। व्यक्तिगत यशोगान का शोर इतना ज़्यादा है कि आम लोग यदि भ्रम पाल लेते हैं कि उनकी उपलब्धियां सिर्फ उन्हीं की हैं, लेकिन चाहे वह औद्योगिक क्रांति का दौर रहा हो या फिर कंप्यूटर व अंकीय क्रांति, डिजिटल रेवोल्यूशन का चमकते सितारों के पीछे अनगिनत लोगों का योगदान है। सामूहिक कार्य क्यों जरूरी है? हम यह कहावत सुनते आए हैं कि हर एक सफल व्यक्ति के पीछे हमेशा दूसरे योग्य व्यक्ति होते हैं। सच भी यही है कि बड़ी सफलता का वैभवशाली भवन किसी एक व्यक्ति के दम पर खड़ा नहीं होता, बल्कि उसकी मजबूत नींव से लेकर शिखर तक में अनेक का खून पसीना लगा होता है। अब प्रश्न यह उठता है कि जब सामूहिक कार्य के बिना बड़ी सफलता सुनिश्चित नहीं की जा सकती है, तो फिर हम व्यक्ति विशेष के सिर पर सफलता का सेहरा क्यों बांध देते हैं? थोड़ी सी तह में जाए तो पता चलता है कि द्वितीय विश्व युद्ध के बाद की अमेरिकी पीढ़ी में निरंकुश व्यक्तिगत जीवन शैली को अपनाने व व्यक्तिगत उपलब्धियों का जश्न मनाने की होड़ शुरू हुई थी। इसका नतीजा क्या निकला? जिस सामूहिक कार्यशैली की बदौलत अमेरिका में रचनात्मक पूंजीवाद का विकास हुआ था और उसे अघोषित महाशक्ति बना दिया था, उसका लगातार ह्रास होता चला गया और व्यक्तिवादी कार्यशैली के चलते व्यक्तिगत व्यक्तिगत साठ-गांठ पर आधारित घनिष्ठ पूंजीवाद के पांव पसारना शुरू कर दिया। इसका नतीजा सबके सामने है। विश्व की अधिकांश संपत्ति पर मुट्ठी भर लोगों का कब्जा होता चला गया और गरीबों की संख्या लगातार बढ़ती चली गई। वैसे तो अमेरिका ने अभी भी बहुत हद तक इस बीमारी के असर को फैलाने से रोका हुआ है, लेकिन रूस व भारत जैसे देशों में अमीर गरीब की खाई लगातार चौड़ी होती गई है। खैर, असल मुद्दा यह है कि यदि किसी व्यक्ति, समाज या देश को बड़ी सफलता हासिल करनी है, उसे सामूहिक शैली विकसित करनी होगी। हमें इस सच्चाई को स्वीकार करना ही पड़ेगा कि सहयोग भावना, टीम स्पिरिट को विकसित किए बिना किसी प्रभावी कार्यदल, इफेक्टिव टीम का गठन संभव नहीं होगा। जब तक ऐसा नहीं होगा तब तक सफलता को सुनिश्चित कर पाना भी संभव नहीं हो सकेगा। वैसे मुद्दा यह नहीं है कि कार्यदल टीम का अपना कोई महत्व है या नहीं। असल मुद्दा तो यह है कि क्या हम व्यक्तिगत तौर पर इस सच्चाई को स्वीकार करते हैं और स्वयं को सामूहिक खिलाड़ी, टीम प्लेयर बनने के लिए तैयार हैं। सच तो यही है कि अकेले अकेले महान सफलता हासिल नहीं की जा सकती। अकेले ऐसा कुछ भी नहीं किया जा सकता जिसकी कोई वास्तविक उपयोगिता हो। आप मानव जाति के इतिहास पर नज़र दौड़ाएं, आप ऐसा कोई भी काम नहीं खोज पाएंगे जो किसी अकेले व्यक्ति द्वारा संभव हुआ हो। जी हाँ, आप ऐसा एक भी काम नहीं खोज सकते, क्योंकि कोई ऐसा कार्य है ही नहीं जिसमें किसी दूसरे ने योगदान न किया हो। यह मानव सभ्यता असंख्य लोगों की मेहनत का सामूहिक नतीजा है। दार्शनिक तथ्य भी यही है कि इस ब्रह्मांड में सब कुछ एक दूसरे पर निर्भर है। आप अपने आप में कुछ भी नहीं है। आपका महत्व तभी तक है जब आप दूसरों के साथ में हैं। संयुक्त राज्य अमेरिका के छत्तीसवें राष्ट्रपति लिंडस बेंस जॉनसन कहा करते थे, ऐसी कोई समस्या नहीं जिन्हें हम आपस में मिलकर हल नहीं कर सकते और शायद ही ऐसी कोई समस्या हो जिसे हम अपने आप हल कर सकें। विश्व भर के शिक्षाविदों, कार्यकारियों ने सामूहिक कार्य teamwork की जरूरत पर बल दिया है। सामूहिक कार्य के निम्नलिखित लाभ हो सकते हैं, आइए जानते हैं। पहला, रचनात्मकता व सीखने को बढ़ावा। जब लोग एक टीम पर एक साथ काम करते हैं तो रचनात्मकता पनपती है। एक समूह के रूप में विचारों पर माथापच्ची बासी दृष्टिकोण को रोकता है, जो कि अक्सर अकेले काम से बाहर आता है। कार्यदल के प्रत्येक सदस्य के अद्वितीय दृष्टिकोण के मेल से अधिक प्रभावी समाधान निकलता है। ध्यान रहे कि आपने अपने व्यक्तिगत अनुभवों से जो कुछ भी सीखा है वह अक्सर आपके सहकर्मियों से पूरी तरह से अलग होता है। इस प्रकार सामूहिक कार्य साझा ज्ञान को अधिकतम स्तर तक ले जाता है और आपको नए कौशल सीखने में मदद करता है, जिसका उपयोग आप अपने बाकी के पेशेवर जीवन में भी कर सकते हैं। जब एक परियोजना पर आप एक साथ मिलकर काम करते हैं तो वह सीखने का उत्साह पैदा करता है, जिसका एकाकी काम में आमतौर पर अभाव होता है। ऐसे में आप अपने कार्यदल के बाकी साथियों के साथ नई खोजों को साझा करने में सक्षम होते हैं। यह कर्मचारियों को तो उत्साहित करता ही है, इससे व्यक्तिगत व सामूहिक ज्ञान को भी बढ़ावा मिलता है। नंबर दो, पूरक व अनुपूरक शक्तियों का सम्मिश्रण। एक साथ मिलकर काम करना कर्मचारियों को अपने कार्यदल के साथियों की सामूहिक प्रतिभाओं के व्यापक आधार पर नए निर्माण करने की सुविधा देता है। हो सकता है कि आपकी अपनी ताकत रचनात्मक सोच, क्रिएटिव थिंकिंग हो, जबकि आपका सहकर्मी संगठन व योजना बनाने की विशेष क्षमता रखता हो, तो अपनी क्षमताओं को कार्यदल के दूसरे साथियों के साथ साझा करने में किसी प्रकार की हिचकिचाहट नहीं होनी चाहिए। कार्यदल का हर सदस्य एक दूसरे का पूरक, कॉम्प्लीमेंट व अनुपूरक, सप्लीमेंट होता है। इस तरह सामूहिक कार्य व पूरक व अनुपूरक शक्तियों का सम्मिश्रण बनता है। अक्सर कार्यदल एक साथ मिलकर अच्छा काम कर पाता है, क्योंकि कार्यदल के सदस्य व्यक्तिगत प्रतिभा को सामने लाने में एक दूसरे पर भरोसा करते हैं। इन कुशलताओं के विकास की प्रक्रिया का अवलोकन कर आप उपहारों का गठबंधन करना और ज़्यादा शक्तिशाली कार्यदल का निर्माण करना सीख सकते हैं। जब आप अपने सहकर्मियों को एक ही कार्य में अलग दृष्टिकोण का उपयोग करते हुए देखते हैं तो आपको अपने तरीके को समायोजित करने व सुधारने का मौका मिलता है। नंबर तीन, सामूहिक विश्वास का निर्माण। अन्य लोगों पर निर्भरता सामूहिक विश्वास पैदा करता है और सामूहिक कार्य सहकर्मियों के साथ मजबूत रिश्ते स्थापित करता है। कभी-कभी असहमति के बावजूद एक प्रभावी कार्यदल एक साथ काम में आनंद महसूस करता है और मजबूत बंधन को साझा करता है। जब आप किसी सहकर्मी पर भरोसा रखते हैं तो आप एक रिश्ते की नींव स्थापित कर रहे हैं।
जो मामूली संघर्ष सहन कर सकता है। अपने साथियों पर भरोसा करना सुरक्षा की भावना भी प्रदान करता है, जो विचारों को उभरने की अनुमति देता है। यह कर्मचारियों को आपस में खुलने और एक दूसरे को प्रोत्साहित करने में मदद करता है। जब आप सामूहिक रूप से काम करते हैं तो खुला संचार उसकी कुंजी होती है और विशेष रूप से मुश्किल समूह परियोजनाओं में प्रभावी समाधान पैदा करता है। आपसी विश्वास के बिना कार्यदल बिखरना शुरू हो जाता है और सौंपी गई परियोजना में सफल नहीं हो पाता। महान कार्यदल एक दूसरे को ऊपर की तरफ ठेलता है और एकजुट समूह के गठन के लिए अलग अलग सदस्यों को मजबूत बनाता है। एक साथ काम करके कर्मचारियों को सीख मिलती है कि जीत व हार कार्यदल के हर किसी सदस्य को प्रभावित करती है। सामूहिक कार्य एक दूसरे के अलग अलग क्षमताओं में विश्वास को जरूरी बनाता है। नंबर चार, विवाद समाधान कुशलताओं की शिक्षा। जब आप अद्वितीय लोगों के समूह को एक साथ रखते हैं, उनके बीच में अनिवार्य रूप से विवाद भी होता ही है। कार्यदल के सदस्य अलग अलग पृष्ठभूमि से आते हैं और उनकी कार्यशैली व आदतें भी अलग अलग होती हैं। जब इनके अद्वितीय दृष्टिकोण सबसे सफल कार्य की रचना करते हैं तो वे नाराजगी भी पैदा कर सकते हैं, जो जल्द ही विवाद में बदल जाता है। जब सामूहिक कार्य परिस्थितियों में विवाद उठता है तो कार्यदल के सदस्य शीर्ष प्रबंधन के सामने जाने की बजाय अपने आप ही विवाद को सुलझाने के लिए बाध्य हो जाते हैं। अपने स्तर पर विवाद समाधान एक प्रकार का कौशल है। कार्यदल के सदस्य भविष्य में इस कौशल का उपयोग खुद को कार्यकुशल प्रबंधक बनाने में कर सकते हैं। नंबर पाँच, व्यापक स्वामित्व भावना को बढ़ावा। सामूहिक परियोजनाएं कार्यदल के सदस्यों को उनके योगदान पर गर्व महसूस करने के लिए प्रोत्साहित करती है। बाधाओं से निपटना व एक साथ मिलकर उल्लेखनीय कार्य भी रचना करना कार्यदल के सदस्यों को परिपूर्णता महसूस कराते हैं। संगठन के लक्ष्यों को प्राप्त करने की दिशा में कार्यदल के सदस्यों को संगठन से जुड़ा हुआ महसूस करने का मौका देता है। यह अपने संगठन के प्रति निष्ठा को मजबूत बनाता है और कार्यदल के सदस्यों के बीच कार्य संतुष्टि की स्थितियों को ऊंचाई की ओर ले जाता है। सामूहिक कार्य केवल कार्यदल के सदस्यों के लिए ही मददगार नहीं है, यह लंबे समय में नियोक्ता के लिए भी उतना ही लाभप्रद साबित होते हैं। कार्यदल के जो सदस्य अपने कार्यस्थल के साथ जुड़े होते हैं, उनके अपने संगठन के साथ बने रहने की भी ज़्यादा संभावना रहती है। जब किसी संगठन या कंपनी के कर्मचारी अपनी नौकरियों को छोड़ते हैं तो अक्सर वेतन कम होने का हवाला देते हैं और उनकी दूसरी आम शिकायत यह होती है कि उनका योगदान महत्व का नहीं दिखाई देता। सामूहिक कार्य लोगों को कंपनी के साथ मिले हुए होने और बड़ी तस्वीर को जोड़ने का मौका देती है।
नंबर छः, स्वस्थ जोखिम को प्रोत्साहन। किसी परियोजना पर अकेले काम कर रहा कर्मचारी शायद ही अपनी सीमा से बाहर जाकर कुछ करने की कोशिश करता है। जब अकेले काम करते हुए परियोजना असफल होती है तो उसका खामियाजा सिर्फ उसे उठाना पड़ता है। इसके उलट भले ही किसी सामूहिक परियोजना की सफलता का पूरा श्रेय आपको न मिले, लेकिन दूसरों के साथ मिलकर किया गया सामूहिक कार्य असफल काम की जिम्मेदारी को भी सभी के बीच फैला देता है। कार्यदल के रूप में काम करना उसके सदस्यों को ज़्यादा जोखिम उठाने का मौका देता है, क्योंकि असफलता की स्थिति में उनके पास सहारा देने के लिए समूचा समूह होता है। इसी तरह कार्यदल के रूप में सफलता का साझा करना संबंध जोड़ने वाला अनुभव प्रदान करना है। एक बार जब कार्यदल एक साथ सफल हो जाता है तो उनके विचार मंथन सत्र बिना किसी हिचकिचाहट के क्रांतिकारी विचार पैदा करने लग जाते हैं। कई मामलों में सबसे जोखिमपूर्ण सबसे अच्छा विचार साबित हो सकता है। सामूहिक कार्य सदस्यों को लीक से हटकर सोचने की स्वतंत्रता की भी अनुमति देता है। भले ही कार्यदल में कोई मैं न हो, लेकिन फिर भी सामूहिक कार्य सदस्यों को व्यक्तिगत स्तर पर लाभ दे सकता है। प्रतिस्पर्धी स्वभाव को व्यक्तिगत विकास के रूप में कार्यस्थल में घुसने की अनुमति न दें। इसकी बजाय झगड़ों को सुलझाना और साथियों पर भरोसा करना सीखें ताकि वे अपने सर्वश्रेष्ठ विचारों का योगदान करें और कार्यस्थल में और अधिक प्रभावशाली परिणामों की रचना के लिए एक दूसरे की कुशलता पर भरोसा करें। समूह से क्यों दूर भागते हैं हम? शायद हर किसी को पता है कि सामूहिक रूप से काम करना न केवल आसान है बल्कि ज़्यादा कारगर भी है। फिर भी हर जगह यह देखने को मिलता है कि अधिकांश लोग सामूहिक कार्य teamwork से भाग खड़े हो जाते हैं। वे ताल ठोकने लगते हैं कि वे अकेले ही सब कुछ कर सकते हैं। ऐसा क्यों होता है? मनोवैज्ञानिकों ने व्यक्तिवादी कार्य व्यवहार के पीछे कई कारण बताए हैं जो इस प्रकार हैं। अहम, ईगो। हर व्यक्ति में आत्मसम्मान, सेल्फ एस्टीम या आत्म महत्व, सेल्फ इम्पोर्टेंट की भावना होती है, जिसे साधारण अर्थों में अहम या अहंकार, ईगो कहा जाता है। इसी अहम के चलते बहुत कम लोग स्वीकार कर पाते हैं कि सब कुछ कर पाना अकेले उनके बूते की बात नहीं हो सकती। वे अपने को किसी से कम समझने को तैयार नहीं होते, इसलिए न तो वे दूसरों की क्षमता को परख पाते हैं और न ही दूसरों को महत्व दे पाते हैं। इस प्रकार व्यक्ति का अहम ही सामूहिक कार्य भावना के विकास में सबसे बड़ी बाधा है। यही सबसे बड़ा कारण है कि अक्सर सक्षम लोगों से गठित सामूहिक कार्यदल भी प्रभावी नहीं हो पाते। यह ऐसी भयानक समस्या है जो जगह जगह देखने को मिलती है। हर संगठन, कंपनी और यहाँ तक कि हर परिवार व्यक्तिगत अहम की समस्या से जूझ रहा है। संयुक्त परिवार के तेजी से विघटन का मूल कारण व्यक्तिगत अहम ही है और दाम्पत्य संबंधों में बिखराव का कारण भी यही है। आखिर हम जीवन की इस सच्चाई को मानने को तैयार क्यों नहीं है कि न तो कोई पुरुष असाधारण है और न ही कोई स्त्री। परिवार, संगठन, समाज या देश का हर व्यक्ति समान रूप से महत्वपूर्ण है। सभी एक दूसरे के पूरक हैं और अनुपूरक भी हैं। एक की कमी को दूसरा पूरा करता है, लेकिन सवाल यह नहीं है कि क्या आप हर काम स्वयं कर सकते हैं।
असल मुद्दा यह है कि कितनी जल्दी आप यह समझ पाते हैं कि आप सब कुछ नहीं कर सकते हैं। हाँ, आपको यह स्वीकार करना ही पड़ेगा कि आप अकेले बहुत आगे तक नहीं जा सकते, कोई महान काम नहीं कर सकते। ऐसा करने के लिए आपको दूसरों की सहायता लेनी ही पड़ेगी और जब आप ऐसा सोचने लगेंगे तो ही आप सही मायने में किसी सामूहिक कार्यदल का सार्थक हिस्सा बन सकेंगे। सामूहिक कार्यदल की बदौलत कोई व्यक्ति कितनी बड़ी सफलता की सुनिश्चित कर सकता है, इसका बहुत बड़ा उदाहरण है स्कॉटिश अमेरिकी उद्योगपति एंड्रयू कार्नेगी। पीछे हमने विश्व इतिहास के सबसे प्रभावशाली कारोबारियों की सूची में कार्नेगी के बारे में थोड़ा पढ़ा है। क्या आप जानते हैं कि उस व्यक्ति ने अपनी कार्नेगी स्टील कंपनी के जरिए किस किस तरह इस्पात उद्योग का भारी विस्तार किया था और अमेरिका को कृषि प्रधान देश से विश्व की औद्योगिक महाशक्ति बनाने में सबसे प्रमुख भूमिका निभाई थी। बहुत ही संघर्षपूर्ण बचपन बिताया था कार्नेगी ने। डनफर्मलाइन में पैदा हुआ और कार्नेगी अपने गरीब माता पिता के साथ अमेरिका आया था। बुनकर पिता व घरेलू कामकाज करने वाली माता का सहयोग करने के लिए उसने तेरह साल की उम्र में कपास कारखाने में अरेटन बदलने का काम शुरू कर दिया था। फिर तार संदेशवाहक की नौकरी करता हुआ तार यंत्र परिचालक बन गया। उसके बाद लोहा इस्पात उद्योग में निवेश करते हुए उसने कार्नेगी स्टील की स्थापना कर ली थी। फिर कार्नेगी ने धीरे धीरे प्रतिस्पर्धी कंपनियों को खरीदना शुरू कर दिया था। देखते ही देखते कार्नेगी स्टील दुनिया की सबसे बड़ी पिग आयरन इस्पात, रेल व कोक निर्माता बन गई थी, जिसका अमेरिका के लगभग सत्तर प्रतिशत इस्पात उद्योग पर कब्जा हो गया था। कार्नेगी ने अपनी सफलता का राज खोलते हुए कहा था, आप आपके विकास में यह एक बड़ा कदम साबित होता है जब आप समझ जाते हैं कि जो आप अकेले करना चाहते हैं उसे आप दूसरों की मदद से कहीं बेहतर तरीके से कर सकते हैं। साफ है कि यदि आप सचमुच सफल होना चाहते हैं तो आपको व्यक्तिगत अहम त्याग कर दूसरों की मदद हासिल करने के लिए सक्षम कार्यदल का हिस्सा बनना ही पड़ेगा। असुरक्षा की भावना। सामूहिक कार्य भावना के विकास में प्रभावी कार्यदल के गठन के रास्ते की दूसरी सबसे बड़ी बाधा है असुरक्षा की भावना। आप जहां भी काम कर रहे हो आपको ऐसे लोग जरूर मिल जाएंगे जो जो अपने मातहत काम करने वाले प्रतिभाशाली सहयोगी से ही ईर्ष्या करने लगते हैं। ऐसा क्यों होता है? क्योंकि वह व्यक्ति अपनी कमजोरियों के चलते असुरक्षा की भावना का शिकार हो जाता है। इसका नतीजा यह होता है कि किसी कार्यदल के नेतृत्वकर्ता के रूप में वह न केवल स्वयं असफल होता है बल्कि अपने संगठन को भी भारी नुकसान पहुंचाता है। आप जरा गौर से देखें, जहां कहीं भी आपको विघटन नजर आता है वहीं पर आपको सुरक्षा वहीं पर आपको असुरक्षा की भावना से ग्रसित नेतृत्वकर्ता भी नजर आ जाएगा। हाँ, देखने की बात यह भी है कि कहीं आप भी असुरक्षा की भावना से ग्रसित व्यक्ति तो नहीं है। घबराने की बात नहीं है, यह बहुत ही सूक्ष्म मनोवैज्ञानिक बीमारी है जो अधिकतर लोगों को अपनी चपेट में ले लेती है। याद रखें, अपने भीतर असुरक्षा की भावना की चेतावनी संकेतों की खोज करना और उनको पनपने देने से रोकना भी आत्मनियंत्रण व्यक्ति की कुशलता है। सफलता को सुनिश्चित करने के लिए यह एक आवश्यक कला है, क्योंकि आप दुनिया की नज़रों में भले ही कैसा भी दिखने की कोशिश करते हो, आपके अंदर की असुरक्षा भावना हमेशा सामने ही आ जाएगी। क्या इन संकेतों में से कोई भी आपको जाना पहचाना सा लगता है? कहीं आप चुनौती से दूर तो भाग नहीं रहे? यदि आप असुरक्षा की भावना के शिकार हैं तो आप किसी प्रकार का जोखिम लेना पसंद नहीं करते, क्योंकि आप सफल होने की अपनी क्षमता पर भरोसा नहीं करते। आप सूचनाओं को स्वाभाविक रूप से साझा नहीं करते, क्योंकि आप जानते हैं कि संचार सशक्तिकरण का एक रूप है। फिर हो सकता है कि आप नई चुनौतियों के प्रति बचाव की मुद्रा में आ जाएं, और यदि ऐसा हुआ तो आप खुलकर मिलने जुलने व बातचीत करने से कतराने लगेंगे। कहीं आप स्वयं को अच्छा दिखाने की कोशिश तो नहीं कर रहे? यदि आप अपने साथियों के कामकाज की तुलना में स्वयं के प्रदर्शन के बारे में, अपने कार्यदल की कार्यशैली की बजाय अपने शौक के बारे में कितने अच्छे तरीके के लक्ष्य को प्राप्त किया जा रहा है की बजाय आपको कैसे पेश किया जा रहा है के बारे में ज़्यादा चिंतित है, तो आपको मान लेना चाहिए आप सफल नेतृत्वकर्ता नहीं बन पा रहे हैं, और इसका सबसे संभावित कारण यह है कि आप असुरक्षा की भावना के शिकार हो रहे हैं। कहीं आप दूसरों को आगे बढ़ने में मदद करने से कतराने तो नहीं लगे हैं। असुरक्षित नेतृत्वकर्ता लोगों को अपने लिए काम करते हुए देखना पसंद करते हैं, न कि खुद को उनके साथ मिलकर काम करता हुआ। यदि उनके कार्यदल के किसी साथी को सार्वजनिक समर्थन प्राप्त होता है और उसमें उनकी चर्चा नहीं होती है तो वे जलन महसूस करते हैं। यदि आपको अपने साथियों के विकास में निवेश करने, उन्हें बेहतर, होशियार व ज़्यादा तेज बनाने के लिए ज़रूरी सुविधाओं के लैस करने का विचार स्वयं के लिए खतरा पैदा करने वाला लगता है तो यह तय है कि आप असुरक्षा की भावना के शिकार हो चुके हैं। कहीं आप दूसरे का निरादर तो नहीं करने लगे हैं। जब आप खुद को असुरक्षित महसूस करते हैं तो अपने लिए आदर हासिल करने के लिए कठिन परिश्रम करते हैं। खुद को आगे बढ़ाने के लिए कई बार आप दूसरों को नीचा दिखाने की कोशिश करते हैं। ऐसे में आपको खुद की स्थिति अपर्याप्त लग रही होती है और आप दूसरों का अपमान कर खुद को तरक्की देने की कोशिश भी करते हैं। कहीं आपको ऐसा तो नहीं लगता कि आप सब कुछ जानते हैं? असुरक्षित नेतृत्वकर्ता को स्वयं स्वयं को महत्वहीन व अयोग्य दिखाने से डर लगता और वे इसकी भरपाई सब कुछ जानने का नाटक से करते हैं। वे कभी कभार ही सवाल करते हैं और जब वे ऐसा करते हैं तो वे लगभग कभी भी उत्तर का इंतजार नहीं करते। कहीं आप खुद को बंद दरवाजे के भीतर तो नहीं देख रहे हैं? यदि आप स्वयं को अपने कर्मचारियों, सहकर्मियों, ग्राहकों या अपने पीछे चलने वालों को सुरक्षित दूरी रखने की कोशिश करते हैं तो आप इस डर को स्थान देते हैं कि आपकी अक्षमता या योग्यता सबके सामने आ जाएगी। यही आशंका आपको बेहद निजी जानकारी को नियंत्रित करने के लिए प्रेरित भी कर सकती है। कहीं आप झगड़ों को निपटाने से कतरा तो नहीं रहे? असुरक्षित नेतृत्वकर्ता पसंद किए जाने की भावना से प्रेरित होते हैं। वे चाहते हैं कि हर एक व्यक्ति हमेशा उनके बारे में अच्छा सोचे, इसलिए वे अक्सर झगड़ों से निपटने से मना कर देते हैं और वे इस डर के सारे संवेदनशील मुद्दों से मुंह चुराने लगते हैं कि एक पक्ष या दूसरा पक्ष उन्हें पसंद करना छोड़ देगा।
हम सभी में समय समय पर असुरक्षा की ओर जाने की प्रवृत्तियाँ हैं, लेकिन यदि आप असुरक्षा भावना से जन्म लेने वाले हानिकारक व्यवहार की तरफ न जाना सुनिश्चित करें तो आप बहुत ही अच्छा नेतृत्वकर्ता, शासक व व्यक्ति बन सकेंगे। अध्याय दो, सामूहिक कार्य का प्रभाव। प्रतिभा खेल जीतती है, लेकिन सामूहिक कार्य व बुद्धिमत्ता प्रतियोगिताएं जीत जाती है। ये शब्द माइकल जॉर्डन द्वारा कहे गए हैं। माइकल जॉर्डन विश्व इतिहास का सबसे महान बास्केटबॉल खिलाड़ी माना जाता है। क्या आपको पता है कि 1980 और 1990 के दशक में खेल प्रशंसक उससे प्रेरित नहीं होते थे, लेकिन उसकी अंतिम दो छलांग, हवाई डुबकियों व दृढ़तापूर्वक बचाव की मुद्रा वाली तस्वीरों ने उसे भीड़ को खुश रखने वाला सबसे पसंदीदा खिलाड़ी बना दिया था। बाद में जॉर्डन को अरबपति बनने वाले पहले खिलाड़ी के रूप में पहचाना गया था। हम उसकी सफलता से क्या सीख सकते हैं? जब माइकल जॉर्डन ने एनबीए में खेलना शुरू किया था, स्वयं को उत्कृष्टता के व्यक्तिगत योगदानकर्ता का प्रतीक बना लिया था। शिकागो बुल्स के साथ अपने पहले पाँच सत्रों में जॉर्डन ने अतिमानवीय प्रदर्शन किए थे, फिर भी वे शिकागो बुल्स को प्रतियोगिता विजेता चैंपियन बनाने में सफल नहीं हो सके थे। लेकिन जब फिल जैक्सन शिकागो बुल्स का मुख्य प्रशिक्षक बने थे तो उन्होंने अति प्रतिभाशाली व बेहद सफल युवा खिलाड़ी जॉर्डन की व्यक्तिवादी सोच को बदलना शुरू किया था और अंततः शिकागो बुल्स ने प्रतियोगिता जीतना शुरू कर दिया था। हम के लिए मैं का आत्मसमर्पण। जी हाँ, फिल जैक्सन ही वह व्यक्ति थे जो जॉर्डन को यह समझा पाने में सफल रहे थे कि उसकी व्यक्तिगत उत्कृष्टता शिकागो बुल्स को प्रतियोगिता विजेता बनाने के लिए काफ़ी नहीं थी। जैक्सन ने उन्हें एहसास कराया था कि उन्हें टीम की सफलता के लिए अपनी व्यक्तिगत महत्वाकांक्षा का त्याग करना होगा और टीम के अन्य खिलाड़ियों के साथ मिलकर खेलना होगा। जैक्सन ने बाद में कहा था कि आखिरकार जॉर्डन ने हम के लिए मैं का आत्मसमर्पण कर दिया था। फिर जैक्सन ने जॉर्डन को बहुचर्चित बास्केटबॉल खिलाड़ी खेल रणनीति त्रिभुज आक्रमण का हिस्सा बनने के लिए तैयार किया था। उस समय तक जॉर्डन को लगता था कि उसे अपने ही दम पर खेल प्रतियोगिता जीतने की जरूरत थी, क्योंकि उसे विश्वास नहीं था कि उसके साथी खिलाड़ी एक समूह बनाकर बेहतर प्रदर्शन कर सकेंगे। यही कारण था कि जॉर्डन अपने अतिमानवीय व्यक्तिगत प्रदर्शन से खेल जीतते रहे थे और खुद को महानतम खिलाड़ियों की सूची में भी शामिल करने में सफल रहे थे। लेकिन उनका बेहद लोकलुभावन एकल प्रदर्शन शिकागो बुल्स की प्रतियोगिता जिताकर शिखर पर लाने में असफल ही रहा था। इतना ही नहीं, जॉर्डन अपने साथी खिलाड़ियों के साथ दोस्ती बढ़ाने के लिए भी बहुत ही कम समय बिताते थे। चाहे वह खेल का मैदान हो या फिर सामाजिक गतिविधि, वह हमेशा सुपरस्टार अभिनेताओं जैसा व्यवहार करते थे। अंध समर्थक प्रशंसकों की भीड़ उसे घेरे रखती थी और वह अपने नज़दीकी व्यक्तिगत मित्रों के साथ ही मौज मस्ती करते थे। इसलिए अन्य साथी खिलाड़ियों को कभी भी ऐसा नहीं लगता था कि वे भी शिकागो बुल्स के ही खिलाड़ी थे, बल्कि वे माइकल जॉर्डन शो के गुमनाम सहायक कलाकारों जैसा महसूस करते थे। फिल जैक्सन इस समस्या को आसानी से देख सकते थे, इसलिए वह जॉर्डन के पास गए थे और उनसे कहा था शिकागो बुल्स को उसके नेतृत्व की जरूरत थी। जैक्सन ने उनको समझाया था कि नेतृत्वकर्ता होने के नाते सबसे पहले उसे अपने साथियों के साथ समय बिताने की और उन्हें व्यक्तिगत रूप से जानने की जरूरत थी। जैक्सन ने उन्हें बताया था कि जब वह अपने साथी खिलाड़ियों के साथ रहेगा तो शिकागो बुल्स की पारंपरिक सामूहिक कार्य भावना मजबूत होगी। जैक्सन ने जॉर्डन को बताया था कि जब वह अपने साथी खिलाड़ियों के बीच मौजूद रहेंगे और उन पर भरोसा करेंगे तो ही वे एहसास कर सकेंगे कि जॉर्डन उन्हें बास्केटबॉल खिलाड़ी व व्यक्ति विशेष के रूप में महत्व देता है। जॉर्डन को भी यह समझते देर नहीं लगी थी कि फिल जैक्सन बिल्कुल ठीक कह रहा था। उसके बाद जॉर्डन ने अपने व्यवहार में आमूल चूल परिवर्तन कर लिया था। वह खेल के मैदान में और उसके बाहर भी अपने साथी खिलाड़ियों के साथ अधिक से अधिक समय बिताने लगा था। जैक्सन के लिए भी यह बहुत बड़ा प्रयोग था और वह जॉर्डन की हर गतिविधि पर नजर रख रहा था। उसने देखा था कि जॉर्डन की मौजूदगी ने जल्द ही पूरी टीम की मानसिकता को बदलना शुरू कर दिया था। अब जॉर्डन हर एक खिलाड़ी से इतना घुल मिल गए थे कि वह किसी को भी बेहतर खेल के लिए चुनौती दे सकते थे और सभी खिलाड़ी उसकी उम्मीदों पर खरे उतरने के लिए कड़ी मेहनत करने में लग पड़े थे। जब कोई साथी जॉर्डन की चुनौती को पूरा कर दिखाता तो वह उसे सीने से लगा लेते थे। अब जॉर्डन दैनिक अभ्यास से पहले हर युवा खिलाड़ी से अलग अलग बात करते थे और उन्हें अपनी कमियों को पूरा करने के तरीके बताते थे। फिर जब वे अभ्यास के लिए मैदान में उतरते थे तो पहले से बेहतर प्रदर्शन करते थे। अपने साथियों के सुधार को देखकर जॉर्डन बहुत खुश होते थे और अभ्यास के बाद उनके साथ खूब मौज मस्ती भी करने लगे थे। इतना ही नहीं, अब जॉर्डन पूरी तरह से फिल जैक्सन के सामूहिक कार्यदर्शन को मानने लगे थे। वह न केवल अपने साथी खिलाड़ी को सुझाव देते थे, बल्कि हर एक को अपनी राय रखने के लिए उकसाने लगे थे। धीरे धीरे अपने हर साथी खिलाड़ी को इतना प्रोत्साहित कर दिया था, इतना प्रोत्साहित कर दिया था कि उन्होंने जॉर्डन से डरे बिना खुलकर अपने विचार रखने शुरू कर दिए थे। जॉर्डन हर एक के सुझाव को बराबर महत्व देने लगे थे। जैक्सन अक्सर Rudyard Kipling the Jungle Book का हवाला देकर जॉर्डन व खिलाड़ियों को जंगल के नियम बताते थे। झुंड की ताकत लोमड़ी है और लोमड़ी की ताकत झुंड। अब जॉर्डन व जैक्सन ने शिकागो बुल्स के बाकी सभी खिलाड़ियों के दिलो दिमाग में यह बात भरनी शुरू कर दी थी कि उनकी टीम विश्व प्रतियोगिता की हकदार थी। फिर माइकल जॉर्डन ने अपनी टीम के दूसरे सबसे प्रतिभाशाली खिलाड़ी स्कॉटी पिपन के साथ मिलकर साथी खिलाड़ियों की शारीरिक अनुकूलता को उच्च स्तर पर लाने के लिए जबरदस्त अभ्यास कार्यक्रम शुरू किया था। जल्द ही वे दोनों अपने साथियों को यह विश्वास दिला पाने में सफल हो गए थे कि दुनिया की अन्य कोई टीम उनकी जैसी कड़ी मेहनत करने में सक्षम नहीं थी। मतलब शिकागो बुल्स ही विश्व प्रतियोगिता पुरस्कार जीतने के लिए सबसे ज़्यादा योग्य थी। इस तरह फिल जैक्सन अब विश्व बास्केटबॉल का नया इतिहास रचने की तैयारियां पूरी कर चुके थे।
जॉर्डन सहित शिकागो बुल्स के हर खिलाड़ी ने स्वीकार कर लिया था कि सामूहिक कार्य ही बास्केटबॉल की महानता का मार्ग है। यही कारण था कि उन्नीस सौ इक्यानवे की शुरुआत में जब शिकागो बुल्स ने पहली विश्व प्रतियोगिता जीती थी, दुनिया भर के दिग्गज पर्यवेक्षक, समीक्षक व प्रशंसक यह देखकर हैरान थे कि इस बार जॉर्डन के साथ साथ अन्य सभी खिलाड़ियों ने भी चौंकाने वाले प्रदर्शन किए थे। अब खेल के मैदान का दृश्य बदल गया था। अब सिर्फ जॉर्डन ही सुपरस्टार नहीं था, बल्कि उसकी टीम के हर खिलाड़ी भावी सुपरस्टार की तरह खेलने लग गए थे और Chicago Bulls show of Jordan से टीम ऑफ जॉर्डन बन गई थी। सभी दांतों तले उंगली दबाए शिकागो बुल्स के इस ऐतिहासिक प्रदर्शन को देख रहे थे। जब खेल अंकों की गणना खेल समाप्ति की ओर बढ़ रही थी तो सभी को यही उम्मीद थी कि अब जॉर्डन खुद ही बॉल मांगना शुरू करेगा, जैसा कि इससे पहले वे हर प्रतियोगिता में किया करते थे। लेकिन लेकिन इस बार कुछ ऐसा भी नहीं हुआ। उसमें कोई बेचैनी नहीं दिख रही थी। वह आत्मविश्वास से लबालब था और वह अपने दूसरे साथियों की ओर बॉल बढ़ा रहा था और वे सभी खिलाड़ी शानदार प्रदर्शन कर रहे थे। और इस तरह जॉर्डन ने उन्नीस सौ बानवे व तिरानवे की भी विश्व प्रतियोगिताएं जीतकर शिकागो बुल्स के खाते में थ्री पीट लगातार तीसरी जीत भी डाल ली थी। चौंकिए मत, उन्नीस सौ तिरानवे चौरानवे में खेल प्रतियोगिता का मौसम शुरू होने के ठीक पहले माइकल जॉर्डन ने अचानक बास्केटबॉल से सेवानिवृत्त होकर बेसबॉल में पेशेवर जीवन शुरू करने की घोषणा कर दी थी। उस समय उन्होंने यही बताया था कि अब उनका और ज़्यादा बास्केटबॉल खेलने का मन नहीं था, लेकिन बाद में उन्होंने बताया था कि पिता की हत्या के शोक से उबरने के बाद उसने पिता के सपने को पूरा करने के लिए बेसबॉल को अपनाने का फैसला किया था। करीब दो वर्षों बाद भी जॉर्डन ने जब बास्केटबॉल में दोबारा आने की घोषणा करते हुए बस इतना कहकर कि मैं वापस आ गया हूँ, I am back, सबको चौंका दिया था। अमल में वह बेसबॉल में जारी हड़तालों के कारण उकता गया था और शिकागो बुल्स के उसके पुराने गुरु जैक्सन सहित सारे साथी खिलाड़ी उस पर फिर से वापस आने का दबाव डाल रहे थे। जी हाँ, जॉर्डन के बिना भी शिकागो बुल्स ने शानदार प्रदर्शन तो किए थे, लेकिन पिछले दो मौसमों में विश्व प्रतियोगिता जीतने का सिलसिला टूट गया था। जॉर्डन के नेतृत्व में शिकागो बुल्स ने उन्नीस सौ छियानवे, सतानवे, अट्ठानवे की लगातार तीन विश्व प्रतियोगिता जीतकर एक बार फिर से थ्री पीट हासिल करने का कीर्तिमान बनाया था। इतना ही नहीं, वापसी के पहले मौसम में शिकागो बुल्स ने बहत्तर प्रतियोगिताएं जीतने का भी कीर्तिमान कायम किया था। उसके बाद जनवरी उन्नीस सौ निन्यानवे में जॉर्डन ने दोबारा से संन्यास की घोषणा कर दी थी। हालांकि उसने 2001 से 2003 तक वाशिंगटन विजार्ड्स के अध्यक्ष के रूप में एक बार फिर से वापसी की थी।
जॉर्डन को तब बड़ा धक्का लगा था जब वाशिंगटन विजार्ड्स के स्वामी ने 7 मई 2003 को उसे अचानक बाहर निकाल दिया था। लेकिन जॉर्डन ने अगले कुछ वर्षों तक स्वयं को आकार में बनाए रखने, दान के आयोजित प्रसिद्ध खिलाड़ियों की गोल्फ प्रतियोगिताओं, शिकागो में अपने परिवार के साथ समय बिताने, अपने जॉर्डन ब्रांड की वस्त्र श्रृंखला को प्रचारित और कपड़े लाइन को बढ़ावा देने और मोटरसाइकिल की सवारी करने में व्यस्त बनाए रखा था। फिर 2006 में जॉर्डन ने पेशेवर American basketball team Charlotte Hornets में दूसरी सबसे बड़ी हिस्सेदारी खरीद ली थी और 2010 27 फरवरी में नियंत्रणकारी स्वामित्व प्रतिशत हासिल कर लिया था। अध्याय तीन, सामूहिक कार्य का जादू। आप अपने दम पर आगे दौड़ने की कोशिश कर या अपने साथियों के साथ प्रतिस्पर्धा कर एवरेस्ट जैसे पर्वत पर चढ़ नहीं सकते। आप निस्वार्थ सामूहिक कार्य teamwork द्वारा धीरे धीरे व सावधानी पूर्वक ऐसा करते हैं। निश्चित रूप से मैं अपने आप से शीर्ष तक पहुंचना चाहता था। यही एक बात थी जिसका मैंने अपने सारे जीवन में सपना देखा था, लेकिन अगर सौभाग्य किसी और की झोली में पड़े तो मैं इसे पुरुष की तरह स्वीकार करूंगा, न कि रोते हुए बच्चे की तरह। पर्वत यही सिखाता है। ये शब्द तेनजिंग नोर्गे द्वारा कहे गए हैं। इस नाम को कौन नहीं जानता। हाँ, अधिकतर लोग तो यही जानते हैं कि वह नेपाली पर्वतारोही था जिसने न्यूजीलैंड के एडमंड हिलेरी के साथ उनतीस मई उन्नीस सौ तिरपन को विश्व की सबसे ऊंची चोटी माउंट एवरेस्ट पर पहला कदम रखा था। इस कथन से तो यही लगता है कि यह सिर्फ दो लोगों की अतिमानवीय कोशिशों का ही नतीजा था, लेकिन यह जानकर आप हैरान हो सकते हैं कि उन्नीस सौ तिरपन के ब्रिटिश माउंट एवरेस्ट अभियान दल में करीब 400 लोग शामिल थे। Brigadier Henry Cecil John Hunt के नेतृत्व में आयोजित उस अभियान में हंट व एडमंड हिलेरी सहित तेरह ब्रिटिश पर्वतारोही शामिल थे। इस दल की तकनीकी सहायता के लिए तेनजिंग नार्गे के नेतृत्व में 20 अनुभवी शेरपाओं का विशेष मार्गदर्शक दल नियुक्त किया गया था। इनके पीछे स्थानीय समुदाय के 360 से अधिक लोग चल रहे थे, जिनकी पीठों पर कुल साढ़े चार टन से भी अधिक जरूरी सामग्रियां लदी हुई थी। कुल मिलाकर यह सैन्य शैली में आयोजित भारी भरकम अभियान था। तभी तो तेनजिंग नार्गे कहते हैं कि आप निस्वार्थ सामूहिक कार्य द्वारा ही एवरेस्ट जैसे पर्वत पर चढ़ सकते हैं, अकेले अपने दम पर या अपने साथियों के साथ प्रतिस्पर्धा करके नहीं। हाँ, तेनजिंग नार्गे ने अपने उपरोक्त कथन में सामूहिक कार्य के बारे में यह दार्शनिक तथ्य भी पेश किया है कि सफलता का सेहरा किसके सिर बनता है यह कार्यदल का कोई सदस्य नहीं जानता। यह किसी की झोली में भी गिर सकता था और बाकी साथियों को इस मर्दानगी से स्वीकार करना चाहिए। तेनजिंग नार्गे ने तो ऐसा ही किया था। एवरेस्ट शिखर विजय की जो ऐतिहासिक तस्वीर दुनिया भर के अखबारों में छपी थी वह तेनजिंग नार्गे की थी, जिसे एडमंड हिलेरी ने खींचा था। बाद में जब विवाद हुआ कि किसने एवरेस्ट की चोटी पर कदम रखा था तो ब्रिगेडियर जॉन हंट ने मामले को शांत करने के लिए दोनों ने एक साथ। लेकिन तेनजिंग नोर्गे व एडमंड हिलेरी में यह महत्वपूर्ण नहीं था कि कौन सबसे पहले एवरेस्ट पर कदम रखे, क्योंकि वे मौत से भीषण संघर्ष करते हुए वहां तक पहुंच सके थे। बाद में तेनजिंग नोर्गे ने स्पष्ट किया था कि पहला कदम एडमंड हिलेरी ने रखा था और इस कथन ने एडमंड हिलेरी के कद को और ऊंचा उठा दिया था। यदि उसके मन में तनिक भी ईर्ष्या होती तो वे तेनजिंग नोर्गे की ही तस्वीर क्यों लेता? इससे क्या शिक्षा मिलती है? वही जो तेनजिंग नोर्गे ने अपने दार्शनिक वाक्यों में कहा है। जी हाँ, एवरेस्ट पर चढ़ने जैसी महानतम सफलता हासिल करनी है तो यह सामूहिक कार्य से ही संभव है, व्यक्तिगत अहम को हवा देकर नहीं। अध्याय चार, सपनों का कार्य समूह। व्यापार के लिए मेरा नमूना द बीटल्स है। वे चार लोग थे, एक दूसरे की नकारात्मक प्रवृत्तियों को नियंत्रण में रखते थे। उन्होंने एक दूसरे को संतुलित रखा और हिस्सों के जोड़ से कुल अधिक था। मैं व्यापार को इस तरह देखता हूँ, व्यापार में कभी भी बड़े बड़े काम एक व्यक्ति द्वारा नहीं किए जाते, वे लोगों के कार्य समूह द्वारा किए जाते हैं। ये शब्द स्टीव जॉब्स द्वारा कहे गए हैं। अंग्रेजी रॉक बैंड द बीटल्स को विश्व इतिहास का सबसे लोकप्रिय बैंड होने का गौरव प्राप्त है। चार मित्र कलाकारों Lennon, Paul McCartney, George Harrison व रिंगो स्टार ने 1960 में लिवरपूल में इसे शुरू किया। हालांकि वह 1970 में ही भंग हो गया था, लेकिन तब तक वह रॉक युग का सबसे महत्वपूर्ण और सबसे प्रभावशाली प्रदर्शन बन चुका था। 1999 में टाइम पत्रिका ने इन चारों कलाकारों को सामूहिक रूप से 20वीं सदी के 100 सबसे महत्वपूर्ण व्यक्तियों की सूची में शामिल किया था। जॉन लेनन ने बयान दिया था कि बीटल्स यीशु की तुलना में अधिक लोकप्रिय है और दिसंबर 1980 में सनकी यीशु भक्त की गोलियों का शिकार बन गया। नवंबर 2001 में जॉर्ज हैरिसन फेफड़े का कैंसर का शिकार बना था। वैसे तो अलग होने के बाद भी वे सफल पेशेवर जीवन का आनंद लेते रहे थे और पॉल मैकार्टनी व रिंगो स्टार अभी भी संगीत क्षेत्र में बने हुए थे, लेकिन उनकी कमाई का मुख्य स्रोत 10 वर्षों का सामूहिक कार्य ही बना रहा था। 2012 तक द बीटल्स के एक अरब से ज़्यादा रिकॉर्ड बिक चुके थे। अभी भी कालजयी संगीत रचनाओं की मांग बनी हुई है। अपने उपरोक्त उदाहरण में स्टीव जॉब्स ने कहा है कि चूंकि द बीटल्स के चार लोगों ने एक दूसरे की कमियों को नियंत्रित संतुलित रखा था, इसलिए उनकी अलग अलग प्रतिभाओं के जोड़ से जो कुल निकला था, यानी जो सामूहिक रचनाएं पैदा हुई थी, वे अधिक थी। इसके साथ ही स्टीव जॉब्स ने व्यापार अपना नजरिया भी साफ किया है कि व्यापार में कभी भी बड़े बड़े काम एक व्यक्ति द्वारा नहीं, लोगों के कार्य समूह द्वारा किए जाते हैं। लेकिन इस कथनों से यह साफ नहीं होता कि द बीटल्स के सामूहिक कार्य सिद्धांत क्या थे, जिन्हें स्टीव जॉब्स ने अपना व्यापारिक नमूना बनाया था और एप्पल को दुनिया की सबसे नवाचारी सूचना प्रौद्योगिकी कंपनी के रूप में विकसित व प्रतिष्ठित करने में सफल रहा था। इन्हीं अद्भुत सिद्धांतों में वह रहस्य छुपा हुआ है जिसने स्टीव जॉब्स ने अपने अपने सपनों को साकार करने वाला कार्य समूह बनाया था, जो एक के बाद एक अनेक क्रांतिकारी प्रौद्योगिकी उत्पादों की रचनाएं करता रहा था। यदि वे सामूहिक कार्य सिद्धांत स्टीव जॉब्स के लिए फलदायी थे तो हमारे लिए भी उतने ही महत्वपूर्ण साबित होंगे। तो आइए हम भी द बीटल्स से सीखते हैं अपने सपनों का कार्य समूह बनाने के गुर। अध्याय पाँच, सामूहिक कार्य का रहस्य। हम सब एक साथ काम कर रहे हैं, यही रहस्य है। ये शब्द सैम वाल्टन द्वारा कहे गए हैं। पिछले अध्यायों में हमने सामूहिक कार्य के महत्व, प्रभाव व जादू और सपनों के कार्य समूह के बारे में पढ़ा है। जैसा कि उपरोक्त उदाहरण में वॉलमार्ट के संस्थापक सैम वाल्टन ने कहा है, सामूहिक कार्य का रहस्य ही यही है कि हम सब एक साथ काम करने के लिए पैदा हुए हैं और हमारा एक साथ होना ही हमारे जीवन की सफलता है। लेकिन सबसे बड़ा सवाल यह है कि हम एक दूसरे के साथ काम क्यों करते हैं? वह कौन सा तत्व है जो हमें समूह में काम करने के लिए प्रेरित करता है? इसका जवाब है सुरक्षा महसूस करने की जरूरत। अध्याय छः, सामूहिक कार्य का रसायन शास्त्र। बैंड की एकमात्र अनोखी बात उसका रसायन शास्त्र यानी आत्मीयता है। विशेष रूप से यदि आप में से कोई भी असाधारण वादक या बहुत सुंदर नहीं है, आपके पास जो एक चीज है वह है अनोखापन, इसलिए आप उस पर पकड़ बनाए रखें। ये शब्द क्रिस मार्टिन द्वारा कहे गए हैं। वर्ष उन्नीस सौ छियानवे के अंत में यूनिवर्सिटी कॉलेज लंदन के दो सहपाठियों क्रिस मार्टिन व जॉनी बकलैंड ने शौकिया तौर पर एक रॉक बैंड बनाने की योजना बनानी शुरू की थी। जल्दी उनके दो सहपाठी गाई बेरीमैन व विल चैंपियन भी जुड़ गए थे। फिर उन्नीस सौ सत्तानवे की शुरुआत में उन्होंने स्टारफिश नामक बैंड का गठन किया था और स्थानीय प्रवर्तकों के जरिए छोटे क्लबों में प्रदर्शन शुरू किया था। वे लोग औसत प्रतिभा के कलाकार थे, लेकिन उनके बीच जबरदस्त तालमेल था और वे धीरे धीरे अपने प्रदर्शन की गुणवत्ता को बढ़ाते चले गए थे। लेकिन क्रिस मार्टिन को जल्द ही समझ में आ गया था कि बैंड को पेशेवर स्वरूप देने के लिए एक भरोसेमंद प्रबंधक की जरूरत थी। तब तक वे उतने सफल नहीं हो सके थे कि किसी पेशेवर को अपना प्रबंधक नियुक्त कर पाते। इसलिए क्रिस ने ऑक्सफोर्ड में पढ़ाई कर रहे अपने बचपन के दोस्त फिल हार्वे से मदद मांगी थी और बैंड का नाम बदलकर कोल्ड प्ले कर दिया था। हार्वे व क्रिस अपने पिता की आर्थिक मदद से अपने बैंड का पहला संगीत संग्रह सेफ्टी का अभिलेखन का करा पाने में सफल रहा था। तीन गीतों के संग्रह सेफ्टी की कुल 500 प्रतियों से साढ़े चार सौ तो संगीत अभिलेखन कंपनियां व दोस्तों में बांटी गई थी, लेकिन फिल हार्वे आम श्रोताओं को 50 प्रतियां बेच पाने में सफल रहा था। अब कोल्ड प्ले को अपना प्रबंधक मिल गया था और उनकी संगीत मंडली पूरी हो गई थी। मित्र मंडली के आपसी रसायन शास्त्र ने अपना कमाल दिखाना शुरू किया था। जुलाई 2000 में पार्लोफोन रिकॉर्ड्स ने कोल्ड प्ले का पहला पेशेवर संगीत संग्रह पैराशूट जारी किया था और उनकी लोकप्रियता बढ़ती चली गई थी। अगले डेढ़ दशकों में कोल्ड प्ले ने सात संगीत संग्रह जारी किए थे। उनकी रचनाओं को विभिन्न पुरस्कारों के लिए 209 नामांकन प्राप्त हुए थे और वे 9 ब्रिट अवार्ड्स, 5 MTV videos music awards व 7 ग्रैमी अवार्ड्स सहित बासठ पुरस्कार जीतने में सफल रहे। जनवरी 2016 तक कोल्ड प्ले के 8 करोड़ से अधिक संग्रह बिक चुके थे।
और वह विश्व के सबसे ज़्यादा बिकने वाले संगीत कलाकारों की सूची में शामिल हो चुका था। जी हाँ, जैसा कि क्रिस मार्टिन ने कहा है, उसकी मंडली में कोई भी असामान्य कलाकार नहीं था। उनके बीच ऐसा रासायनिक समीकरण बन गया था, यानी ऐसी आत्मीयता कायम हो गई थी, कोई भी चीज़ उनके लिए मुश्किल नहीं रह गई थी और वे लगातार सफलता की सीढ़ियाँ चढ़ते चले गए थे। लिए मुश्किलों के लिए ही बने हैं हम।